हाई एवरीबन मैं प्रियांक और आपका स्वागत है होम एन मच्मूर में फेस्टिव सीजन आने वाला है नवरात्र, दशेरा और दिवाली तो ऐसे टाइम पे रेगुलर सपाई के साथ साथ किचन की डीप क्लीनिंग तो बनती ही है तो हम आज करने वाले हैं हमारी किचन की डीप क्लीनिंग तो आज की वीडियो में कवर होगा कि हम कैसे जो हमारे किचन की ट्रॉलीज है इन्हें पूरी तरह से निकाल के डीप क्लीनिंग करते है वैसे ये जो deep cleaning है साल में एक बार से काम नहीं बनता है जैसे ये खराब होता है वैसे हमें clean करना पड़ता है बट आज trolleys की cleaning के साथ साथ मैं आपको ये भी दिखाऊंगी कि हम इसे disinfect कैसे करते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं Left side में हमारे kitchen का main counter है और right side में भी एक छोटा counter है fridge और ovens के बीच में तो दोनों side पर कुछ trolleys है और normal cabinets है लेकिन जो main counter है उसके नीचे ज़्यादा trolleys है तो trolleys जो है regular cleaning उपर उपर से होती है लेकिन जब भी हम चाडू लगाते हैं तो नीचे नीचे कच्रा अपने आप चला जाता है और भी चीज़ें जो अंदर अंदर पीछे की तरफ गिर जाती है और channels को भी clean करना ज़रूरी होता है मैं अपनी almaria फर कहीं पर भी जहां मैं चीज़े arrange करती हूँ अगर बहुत time or efforts लगा के वो arrange किया है possibility है कि मैं वो भूल जाओ तो मैं cleaning से पहले एक photo ले लेती हूँ ताकि बाद में वापस से जो जगव जो चीज यहां पर थी वो वहीं पर जाए अगर आपके पास vacuum cleaner है तो आप dry cleaning यानि जो धूल है जो भी सूखा सूखा कच्रा है वो आप vacuum cleaner से clean कर सकते हैं आप किसी भी टाइप का vacuum cleaner यूज कर सकते हैं जो आपके पास है अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई cleaning वाला brush यूज कर सकते हैं अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो trolley है वो आप channels में से कैसे निकाल सकते हैं तो यहाँ पर मेरे husband actually demo दे रहे हैं वो बहुत ही easily ये काम कर लेते हैं और जब भी हमें cleaning करनी होती है तो वही channels में से trolley को निकालते हैं तो side में जो button है उसे push करके आप trolley को बाहर निकाल सकते हैं एक समय पर अगर आप एक ही section में से सामान निकालेंगे और trolley निकालेंगे तो आपके लिए काम आसान होगा जो भी सामान है उसका फैलावा नहीं होगा वना सारी trolley और सारा सामान बाहर निकालने के बाद वापस arrange करना difficult होगा इन फैक एक section पर अगर आप फोकस करेंगे तो अगर आपके पास एक दिन में time नहीं है तो आप days में अपना काम जो है कि split कर सकते हैं अगेन मैं यहाँ पर photo ले रही हूँ क्योंकि कुछ ऐसे sections हैं जहाँ पर मुझे लगता है कि बहुत ही सोच विचार करके मैंने चीज़े अरेंज की है और वो उसी प्रकार से वापस जाए इसलिए एक photo तो आप यह same चीज़ कहीं पर भी follow कर सकते हैं अलमारी में या कहीं पर भी मैं यह चीज़ बहुत follow करती हूँ next tollies को clean और disinfect करने से पहले मैं आपको एक चीज़ के बारे में बताना चाहती हूँ क्या आपको पता है घर में kitchen एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर सबसे ज्यादा bacteria पाया जाता है जैसे कि cabinets, handles, counter, stove और chopping board यह सब regularly use होते हैं और इनकी सफाई भी ज़रूरी होती है normally हम लोग सफाई पहले साबुन से और फिर पानी से करते हैं जो कि पूरी तरह से germs का सफाया नहीं करते आज मैं kitchen trolley की deep cleaning करने वाली हूँ और साथ ही मैं germs का भी सफाया करने वाली हूँ अगर cleaning spray disinfect भी करें तो उससे अच्छा और क्या हो सकता है इसलिए आज मैं savlon का multipurpose disinfectant cleaner यूज करने वाली हूँ ये एक ऐसा spray है जो सफाई के साथ kitchen में आम तोर पर पाई जाने वाले bacteria, fungi, virus और 99.9% germs को खतम करता है इसमें कोई harsh bleach या alcohol भी नहीं है इस spray से fridge, microwave और surfaces जैसे की dining table, kitchen counter और stove भी साफ किया जा सकता है इसकी citrus खुश्बू भी काफी pleasant है, इसे यूज करने के लिए बस इसे surface पे आप spray करें फिर एक कपड़े या sponge से पोच लें अगर आप भी इस प्रड़क को यूज करना चाहते हैं, surfaces को clean करने के लिए, अपने घर को festival ready करने के लिए तो इसके लिंक आपको विडियो के description box में मिल जाएगी Savlon Multi-Purpose Disinfectant Cleaner अवेलेबल है 500 ml बॉटल में, जिसकी प्राइस है 159 रुपीज सबसे उपर वाले drawer में cutlery वाली tray है, और जो नीचे के दो drawers है, इनके अंदर basket है stainless steel की, तो इसमें हमारे बरतन होते हैं तो एके करके हम ये भी निकाल रहे हैं चैनल्स में से ट्रॉली निकाल कर जिस प्रकार की सफाई होती है, वो ट्रॉली वहाँ पर लगे ही रहे, उसके साथ में नहीं हो पाती तो ये देखिए, वैसे तो हमने हमारे घर के काम के टाइम पर ही पीछे वाल वाले हिस्से में tiles लगा दिया है ताकि वो जो section है वो बहुत ही clean रहे, better रहे compared to wall जहां पर paint होता है और नीचे जो भी सूखा कच्रा है ये कुछ तिनों में ही जमा होने लगता है, तो इसे बीच-बीच में हमें clean करना पड़ता है तो मैं एक vacuum cleaner यूज़ कर रही हूँ पर जैसा मैंने कहा कि vacuum cleaner अगर नहीं है तो आप brush का इस्तमाल भी कर सकते हैं या फिर जैसे normal जाडू और फिर पोचा लगाते हैं जो channels है उसमें side में थोड़ी धूल मिट्टी जमी है तो मैं एक छोड़ा सा brush यूज़ कर रही हूँ कुछ दिन पहले मैंने cleaning brushes पर video बनाया था उनहीं में से ये एक brush है तो इस brush से काफी आसानी से जो भी छोटे छोटे spaces में गंदगी जमी हुई है धूल जमी हुई है ग्रीस है वो सब निकल रहा है सूखी सूखी सफाई के बाद आप पोचा लगा सकते हैं तो एक से दो बार जितना आपको लगता है कि जरूरत है उसके हिसाब से आप पोचा लगा सकते हैं जो ट्रॉली इस हमने बाहर निकाली थी उसमें भी अंदर से गंदगी जम जाती है दूल जम जाती है या फिर हाथ के निशान लग जाते है और साथी में डिसिंफेक्ट करने के लिए मैं सावलॉन का मल्टी परपस डिसिंफेक्टिंग क्लीनर भी यूज़ कर रही हूँ और साथी में जहाँ पर मुझे लग रहा है कि छोटी स्पेसेज में धूल है विट्टी जमी हुई है तो छोटा वाला ब्रश भी मैं यूज़ कर रही हूँ चैनल्स में ज्यादा गंदगी जम जाती है क्योंकि चैनल्स में ग्रीस भी होता है ताकि जो चैनल्स का मूवमेंट है वो अच्छा हो तो ग्रीस के साथ साथ धूल भी जम जाती है इसलिए चैनल्स को क्लीन करना अलग से बहुत ज़रूरी हो जाता है तो जो drawers है ये clean हो चुके हैं अब drawers के अंदर की जो baskets है वैसे हमने हमारी drawer की baskets के अंदर fridge mats रखी हुई है मैं आपको भी आगे दिखाती हूँ तो ये देख लीजे इस तरह से आप channels में वापस ते जो drawers है उन्हें लगा सकते हैं लगाना बहुत ही easy है अब जो ये baskets है इनमें जो liners लगे हुएं ये इतने गंदे नहीं हुए है ये जो liners है ये fridge वाली mats ही है जो मैंने ट्रॉली में रखी है तो इससे क्या होता है कि जो भी कच्रा गिरता है वो इस पर गिरता है और इसके उपर का कच्रा नीचे वाली ट्रॉली में जाकर नहीं गिरता है और बाद में सफाई भी आसान हो जाती है तो आपके घर में भी tandem drawers अगर नहीं है आपके घर में ऐसी ही ट्रॉली है तो आप उसमें जरूर एक liner लगाए और फ्रिज माट अगर आप लगाएंगे तो फ्रिज माट जो होती है स्टिफ होती है तो साइड से curl या फिर roll नहीं होती बस इसी तरह से जो बाकी के sections हैं हम उन्हें भी clean करने वाले हैं तो जिस तरह से channels निकाले उसी तरह से side बाले draws भी हम निकालेंगे और clean करेंगे तो फ्रिज माट या फिर लाहिन लगाना ना भूलें बहुत ही फाइदमन्द होता है नेक्स है ये wicker basket जो की wooden होती है तो इसकी भी सफाई बीच-बीच में जरूरी हो जाती है और इसकी सफाई normal trolley से ज़्यादा जरूरी होती है तो इसकी vacuuming कर लेते हैं कभी-कभी हम इसे brush से clean कर लेते हैं और साथ ही में इसे दूप में रखना भी जरूरी हो जाता है ये है हमारी cutlery tray तो regular use के साथ-साथ cutlery tray हम clean करते ही रहते हैं पर फिर भी थोड़ी बहुत धूल मिट्टी तो जम ही जाती है तो पहले मैं इसे dry-dry पोच रही है और उसके बाद मैं ये cleaner use करके इसे भी disinfectant clean करने वाली हो आप चाहें तो आपकी जो cutlery tray है से आप wash भी कर सकते हैं अगर जरूरत हो तो wash करें वरना आप ऐसे wipe करके clean कर सकते हैं क्योंकि मैंने photo भी लेकर रखी थी तो मेरे लिए काम बहुत आसान हो रहा है कि जो चीज यहाँ पर थी वो वही पर वापस आ रही है तो इस तरह से करते हैं हमारे kitchen की trolleys की deep cleaning I hope आपके लिए भी यह video useful रहा हो अगर आपको यह video पसंद आया हो तो इसे जरूर लाइक करें और home and much more को subscribe करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई झाल करें तो इस दो कि जब रहा हो जब रहा हो जो कि अब बाई